हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं माहिरा और आप देख रहे हैं indian zaika. आज हम बनाएंगे keema parwal masala. इसको बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। keema parwal masala बनाने के लिए 300 ग्राम चिकन लिया है। एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मिक्स हो चुका है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे। एक छोटा कप तेल डालेंगे। तेल गरम होने के बाद आधा छोटा चम्मच काला ज़ीरा डालेंगे। चार से छः काली मिर्च डालेंगे। चार छोटी इलायची डालेंगे। दो दालचीनी के टुकड़े डालेंगे। दो बड़ी इलायची डालेंगे। एक स्टार फूल डालेंगे। चार से पाँच लौंग डालेंगे। दो बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। प्याज को अच्छे से भून लेंगे। दो छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इसको भी अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें दो बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे। टमाटर को सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। ये देखिए टमाटर सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। एक छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर डालेंगे। एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। इन सबको अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए मसाले को अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें चिकन कीमा डालेंगे। कीमा को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और चार से पाँच मिनट तक ढककर पकाएंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम लीड ओपन कर लेते हैं।
अब हम इसमें एक छोटा कप दही डालेंगे। दही को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, दही डालते वक्त फ्लेम को बारीक कर दीजिए। अब हम दही को तीन से चार मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए, दही को हमने अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। प्याज को चार से पाँच मिनट तक फिर से ढककर पकाएंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम लीड ओपन कर लेते हैं। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच चिकन मसाला डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए, पलवल में भरने के लिए कीमा मसाला तैयार है। अब हम एक फ्राई पैन लेंगे, दो बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम होने के बाद 300 ग्राम पलवल डालेंगे। पलवल को दो से तीन मिनट तक अच्छे से फ्राई करेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। फ्रेंड्स, पलवल को ऊपर से हमने छील लिया है और बीच से काट कर बीज निकाल लिया है। ये देखिए, पलवल फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें कीमा मसाला इस तरह भर देंगे। ये देखिए, मसाले को हमने पलवल में भर दिया है। अब हम इसमें एक गिलास गर्म पानी ऐड करेंगे और 10 से 12 मिनट तक बारीक फ्लेम पर ढककर पकाएंगे। 10 से 12 मिनट हो चुके हैं। अब हम लीड ओपन कर लेते हैं। दो कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, थोड़ा सा धनिया पत्ता डालेंगे और ये देखिए, keema parwal masala तैयार है। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। हमारी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।